तो दोस्तों आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो स्प्लिट को लेकर के बोर्ड मीटिंग में वहां पे उस स्प्लिट को कंसीडर करने वाली है। अब यहाँ पे स्प्लिट क्या होता है एक बार हम पहले उसके बारे में बात कर लें, फिर हम आगे की बा, बात करेंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर कोई स्टॉक है जिसके पास टोटल यहाँ पे शेयर्स लगभग एक लाख हैं और हर एक शेयर की वैल्यू अगर दस रुपए के करीब है तो वहाँ पे उस टोटल कैपिटल जो होता है उस कंपनी का, यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स इनटू इसका प्राइस, तो ये आपको टोटल उसका मार्केट वैल्यू देखने को मिलती है। आप सपोज करते हैं कि आपके पास उसके सिर्फ सौ शेयर हैं और हर एक शेयर की कीमत अगर दस रुपए है तो आपके पास हो जाते हैं टोटल शेयर। ये कहानी हो गई आपकी प्री स्प्लिट की कहानी है ये। अब पोस्ट स्प्लिट क्या होता है, सपोज करिए कि यहाँ पे, अच्छा एक और चीज यहाँ पे देख लेते हैं कि आपका उस कंपनी में स्टेक कितना है, तो वो स्टेक हो जाता है आपका पॉइंट वन परसेंटेज। स्प्लिट से पहले आपका ये इतना स्टेक है। अब सपोज करते हैं कि उस कंपनी ने यहाँ पे शेयर्स को स्प्लिट कर दिया, तो जब शेयर को स्प्लिट करते हैं तो प्री स्प्लिट जो वैल्यू थी दस, यानी कि अगर हम माने कि वन इस टू फाइव का यहाँ पे हमें स्प्लिट देखने को मिलता है, तो हर एक शेयर जो दस रुपए के थे वो अब यहाँ पे हो जाते हैं दो रुपए के, यानी कि उस दस रुपए के शेयर को टू इंटू फाइव पार्ट में जो है तो डिवाइड कर दिया गया है। तो पोस्ट स्प्लिट वहां पे कंपनी के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो जाते हैं पांच लाख। अब हर एक शेयर की जो कीमत है वो दो रुपए है, तो ये टोटल आप मल्टीप्लाई करेंगे per share value into total number of share, तो वो आपको मार्केट की वैल्यूएशन उतनी ही देखने को मिलेगी। यानी पोस्ट स्प्लिट और प्री स्प्लिट मार्केट का वैल्यूएशन आपको वहां पे उतना ही देखने को मिलता है, यानी टोटल मार्केट का number of shares into total number of share price into total number of shares. अब सपोज करते हैं कि यहाँ पे आपका, आपने जो शेयर लिए थे सौ शेयर थे आपके पास, अब वो भी स्प्लिट हो गए हैं, तो वन इस टू फाइव में अगर हुआ है तो आप देख सकते हैं कि आपके एक शेयर जो हो गए वो हो गए पांच शेयर, यानी सौ शेयर आपके हो गए पाँच सौ शेयर। और चूंकि प्राइस पहले दस था, अब यहाँ पे दो हो गया है, तो टू इंटू फाइव हंड्रेड, तो आपके पास टोटल जो उन शेयर का वैल्यू है आपके पास वो पहले भी एक हज़ार थी, अभी भी एक हज़ार है। और यहाँ पे पोस्ट स्प्लिट जो आपका स्टेक होगा वो भी आप देख सकते हैं पॉइंट वन परसेंटेज ही रहेगा। तो ये होती है स्प्लिट की कहानी। इसमें कुछ नहीं, आपकी प्राइस जो शेयर की प्राइस है उसको कम करके उसकी और उसके नंबर ऑफ शेयर्स को बढ़ा करके मार्केट में लिक्विडेशन बढ़ाने का कार्य जो है वो कंपनियां करती हैं स्प्लिट के माध्यम से। और यही काम जो है वो jubilantfoodworks हमें करती हुई देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं कि चौदह जनवरी का ये डेट है, चौदह तारीख को यहाँ पे इन्होंने एक्सचेंज को इन्फॉर्म किया है कि ये दो फरवरी को, आप देख सकते हैं डेट जो है दो फरवरी, वहां पे ये अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स को जो है तो डिक्लेयर करेंगे और उसके साथ साथ यहाँ पे इनका जो है तो स्प्लिट के बारे में भी एक प्रपोजल होने वाला है। तो देखिए ये अभी अप्रूव्ड नहीं है, इसका प्रपोजल होगा पहले बोर्ड मीटिंग में, बोर्ड मीटिंग में अप्रूवल होगा, उसके बाद जो है तो शेयर होल्डर्स का अप्रूवल होता है, तब जाकर के स्प्लिट वहां पे अप्रूव होता है। अब यहाँ पे ये भी नहीं फिक्स है कि ये वन इस टू फाइव में स्प्लिट हो रहा है या वन इस टू वन में स्प्लिट हो रहा है, किस तरीके से स्प्लिट हो रहे हैं ये कुछ फिक्स नहीं है। वन इस टू टेन में भी हो सकता है। तो वो जो है तो फाइनल डिसीजन हमें दो फरवरी को ही देखने को मिलेगा। अब बात करें jubilantfoodworks की, तो इसका मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाया था लगभग तीन वीक पहले, और उस समय पर ये स्टॉक प्राइस जो था वो 3500 के आसपास था। आज की डेट में ये लगभग 3900 के आसपास ट्रेड कर रहा था और उस समय मैंने ये शॉर्ट्स के माध्यम से अपने दर्शकों को बोला था कि आप इजीली यहाँ पे इस प्राइस पर स्विंग ट्रेड के लिए जा सकते हैं। बात करें कंपनी की, तो कंपनी हमें यहाँ बहुत ही शानदार देखने को मिलती है। इसके अगर हम यहाँ पे बात करें कि ये किस क्षेत्र में कार्य करती है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंजम्पशन के सेक्टर में कंपनी कार्य करती हुई देख, देखने को मिलती है। और डोमिनोज की यहाँ पे एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी जो है तो jubilantfoodworks के पास हमें देखने को मिलती है। ऑल ओवर यहाँ पे इंडिया की बात कर लें, श्रीलंका की बात कर लें, नेप-, बांग्लादेश की बात कर लें और नेपाल की बात कर लें, तो ये कुछ कंट्रीज़ में हमें jubilantfoodworks जो है तो वो देखने को मिलता है। इसके साथ साथ ये कंपनी जो है तो इंटरनेशनली भी अपना एक्सपेंशन करती हुई हमें देखने को मिलती है। तो ये तो बात हो गई डोमिनोज की। इसके अलावा जो है तो डंकिन डोनट्स आप देख सकते हैं, इंटरनेशनल ब्रांड है ये, और इनकी भी फ्रेंचाइजी जो है तो हमें जुबिलेंट के ही पास देखने को मिलती है। डंकिन डोनट्स जो है तो बेक्ड गुड्स के लिए और कॉफ़ी के लिए ये जो है तो जाना जाता है। इसके अलावा अगर हम इनके कुछ स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव्स की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंपनी ने बारबेक्यू नेशन में भी लगभग 10% का स्टेक एक्वायर किया हुआ था और फाइनली आईपीओ के बाद इन्होंने थोड़ा सा रिड्यूस किया और 9% का ऑलमोस्ट हमें इसमें जो है तो इनका स्टेक देखने को मिलता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि इनका जो इन्वेस्टमेंट है वो डीपी यूरेशिया में है। यूरेशिया जो है तो नाम से ही क्लियर है, आप देख सकते हैं यूरोप और यहाँ पे एशिया से ये जो है तो मिल के बना हुआ है यूरेशिया, यानी कि आगे अभी मैं आगे आपको बताता हूँ कैसे इसका जो है तो काफ़ी इंपॉर्टेंस हमें देखने को मिलता है। इसमें आप देख सकते हैं कि 32% का स्टेक जो है जुबिलेंट फूड का हमें देखने को मिलता है और ये एक पब्लिक कंपनी हमें देखने को मिलती है जिसके पास एक्सक्लूसिव मास्टर फ्रेंचाइजी है डोमिनोज पिज्ज़ा के लिए, और वो कहाँ कहाँ है आप देख सकते हैं, टर्की, रशिया, अजरबैजान और जॉर्जिया। टर्की जो है तो ये हमारे एकदम एशिया और यूरोप के बॉर्डर में ये कंट्री है जो कि एकदम बॉर्डर का कार्य करती है। तो आप देख सकते हैं कि टर्की हो गया, इसके इधर आपको रशिया देखने को मिलेगा। तो यही रीज़न है कि यहाँ पे यूरेशिया जो है तो इसका नाम पड़ा हुआ है और इसने यहाँ पे जो है तो 32% का स्टेक एक्वायर किया है, जो कि ये बताता है कि इसका जो कंपनी का इंटरनेशनल प्रेजेंस भी हमें अदर कंट्रीज में देखने को मिलता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फर्स्ट क्यूएसआर ब्रांड को यहाँ पे लॉन्च करने वाला जुबिलेंट फूड था, जो कि जीरो कॉन्टैक्ट जो डिलीवरी है उसको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रमोट किया गया था jubilantfoodworks के द्वारा।
और एक बहुत ही बेहतरीन इनिशिएटिव था यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ओलो। ओलो होता है ऑनलाइन ऑर्डर। तो यहाँ पे jubilantfoodworks ने क्या किया है कि अपना खुद का एक ऐप भी यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है, डोमिनोज वाला ऐप, जो कि आप लोग जानते होंगे। यहाँ पे इसको ऑर्डर भी किया होगा पिज़्ज़ा। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको जो है तो डिलीवरी ऑर्डर के लिए कोई भी मिनिमम वैल्यू रिक्वायर्ड नहीं होती है, जैसा कि बाकी के उसमें ऐप में आपको देखने को मिलता था। तो ये काफ़ी अच्छा इनका जो है तो इनिशिएटिव्स हमें देखने को मिला है। इसके अलावा कंपनी जो है तो अपने ब्रांड पोर्टफोलियो में अच्छे अच्छे एक्सपेंशन भी करती हुई हमें देखने को मिली है। जैसे कि एकदम ये एक बिरयानी का है, एकदम बिरयानी ब्रांड करके इन्होंने एक नया ब्रांड जो है तो लाया हुआ है। तो इस तरीके से एफएमसीजी सेगमेंट में कंपनी काफ़ी अच्छी हमें कार्य करती हुई देखने को मिलती है। चलिए अब इनका हम जो है तो स्टोर का एक्सपेंशन और यहाँ पे एक इनके जो सिटी का एक पेनिट्रेशन है वो देख लेते हैं। तो आप देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर यहाँ पे कंपनी ने अपने स्टोर्स को जो है बढ़ाया है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर यहाँ पे कंपनी जो है तो अलग अलग सिटीज़ में भी इसका प्रेजेंस हमें देखने को मिलता है। यानी कि नंबर ऑफ़ सिटीज़ अगर हम पेनिट्रेशन वाइज देखें तो वो भी हमें बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो पहले आप इनके सेल्स देख लीजिए। सेल्स में हमें ईयर ऑन ईयर इनके एक अच्छा जंप देखने को मिला है। ये वो कोविड का एक टाइम था जहां हमें इनके सेल्स जो है ड्रॉप होते हुए देखने को मिले थे। वहीं अगर हम इनके मार्जिन की बात करें, ग्रॉस मार्जिन, तो आप देख सकते हैं कि ग्रॉस मार्जिन भी हमें ठीक ठाक से ही देखने को मिलते हैं, लगभग मेंटेन से ही हैं। वहीं अगर हम इनके इबिटा की बात करें तो इनके इबिटा में आपको जो है तो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस तो नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन हाँ इनके इबिटा में भी हमें एक ग्रोथ जो है ज़रूर देखने को मिली है। और आप देख सकते हैं कि इनके इबिटा जो है कुछ इस तरीके से आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। मार्जिन की बात करें तो कंपनी के पास एक हेल्दी मार्जिन है। पहले इनका जो मार्जिन था वो करीबन 15% के आसपास हुआ करता था, लेकिन आज की डेट में देखिए पिछले 2-3 सालों से इन्होंने मार्जिन जो है अपना इंप्रूव कर लिया है और आप देख सकते हैं 25% का मार्जिन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की यहाँ पे बात करें तो वो भी हमें यहाँ पे ग्रो करती हुई देखने को मिलती है। आज की डेट में आप देख सकते हैं कि इनके पास एक अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। वहीं आरओसी और आरओई की बात करें तो आरओसी आरओई काफ़ी अच्छे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। 22% का हमें यहाँ पे आरओसी देखने को मिलता है, 29% का आरओई है। तो ये भी एक इनका एक अच्छा फाइनेंशियल रेशियो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये जो रिपोर्ट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये मोतीलाल ओसवाल की यहाँ पे रिपोर्ट है और यहाँ पे इनके रिपोर्ट के अनुसार ये जो एक्सपेक्टेशन है इनकी, जैसे इबिटा मार्जिन की हो गई, यहाँ पे इबिटा की हमने जो बात की, ये इनका एक्सपेक्टेशन है कि कुछ इस तरीके से कंपनी जो है आगे की ओर हमें बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। और इसके नंबर्स जो हैं आगे के आने वाले टाइम में सेल्स की बात कर लें, इबिटा की बात कर लें, आर ओ सी आर ओ ई की बात कर लें, तो वो हमें अच्छे जो हैं तो ग्रो करते हुए आपको देखने को मिलेंगे।
ये यहाँ पे आप देख सकते हैं 23 का इनका ये एक्सपेक्टेड है, यहाँ पे ये 23 का एक्सपेक्टेड है, ये ई जो है यहाँ पे ये इनका जो है तो एक्सपेक्टेशन बताता है। वहीं अगर हम फ्री कैश फ्लो की बात करें तो आप देख सकते हैं कि फ्री कैश फ्लो जो है तो पहले यहाँ पे बीच में थोड़े नेगेटिव भी हमें देखने को मिले थे, लेकिन बाद में कंपनी ने एक अच्छा इंप्रूवमेंट किया है। आज की डेट में आप देख सकते हैं कि एक हेल्दी फ्री कैश फ्लो जो है तो कंपनी यहाँ जनरेट करती हुई देखने को मिलती है। ये सारी वैल्यूज़ जो है आईएनआर बिलियन में हमें देखने को मिलती है और ऐसा यहाँ पे इस रिपोर्ट का एक्सपेक्टेशन है कि आने वाले टाइम में ये जो है तो आपके फ्री कैश फ्लो और भी ज़्यादा इंप्रूव होते हुए देखने को मिलेंगे। चलिए फाइनेंशियल्स की अगर हम बात करें तो आप सेल्स देखेंगे किस तरीके से यहाँ कंपनी के बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ चूँकि कोरोना के काल में थोड़ा सा वो गड़बड़ हो गए थे इनके सेल्स जो हैं, लेकिन अभी भी आप देखेंगे इस फाइनेंशियल ईयर में अभी तक में इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है और अगले क्वार्टर में भी इनके नंबर्स काफ़ी अच्छे आने की उम्मीद है। तो सेल्स जो हैं ऐसा एक्सपेक्टेड है अकॉर्डिंग टू मोतीलाल ओसवाल कि यहाँ इनके सेल्स जो हैं वो बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। और इनफैक्ट आगे के दो तीन सालों में भी इन्होंने सेल्स जो है ये एक्सपेक्टेशन की है कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बढ़ते हुए आपको देखने को मिल सकते हैं। जिस तरीके से कंपनी अपने स्टोर्स और यहाँ पे ऑनलाइन यहाँ पे जो है तो एक तरीके से क्यूएसआर चेन में हमें देखने को मिलती है, जिस तरीके से सिटीज़ में इनका पेनिट्रेशन हमें देखने को मिलता है, तो इनके जो नंबर्स हैं वो इंप्रूव होते हुए आपको देखने को मिल सकते हैं। वहीं पैट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रुपीज़ इन मिलियन है, 699 मिलियंस हैं, ये आगे आपको अभी भी बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। यहाँ देखिए 699 से जो है तो 2305 मिलियन रुपीज़ हो चुके हैं इनके प्रॉफिट और इस क्वार्ट इस फाइनेंशियल ईयर में भी एक्सपेक्टेड है कि इतने हो जाएंगे, लेकिन अगले दो साल की बात करें अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट तो यहाँ इनके प्रॉफिट काफ़ी हेल्दी अमाउंट में आपको बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं। चलिए वन ईयर के अगर चार्ट पैटर्न में देखें तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न यहाँ पे दिए हुए हैं और ये करेक्शन का टाइम था कुछ इस तरीके के स्टॉक को यहाँ पे फिर से एक्यूमुलेट करने का। वहीं अगर छः महीने के चार्ट पैटर्न में देखें तो स्टॉक जो है अपने हाई से आप देख सकते हैं लगभग फोर्टी फोर्टी फाइव हंड्रेड लगभग चार हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास इसका हाई हमें देखने को मिलता है और वहाँ से ये फ़िलहाल अभी भी ठीक ठाक डिस्काउंटेड प्राइस पर हमें अवेलेबल होता हुआ देखने को मिलता है, लगभग ऑलमोस्ट दस परसेंट आप मान सकते हैं। लेकिन जब इसमें डाउनफॉल हुआ था तो एक अच्छा करेक्शन यहाँ पे हमें देखने को मिला था और इस स्टॉक को मैंने पहले भी कवर किया हुआ था अपने चैनल में ऑलमोस्ट थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास, क्योंकि कंपनी के बिजनेस में आप देखेंगे ना यहाँ पे आपको जो है तो मोट देखने को मिलता है और यही रीज़न है कि इस स्टॉक को मैंने कवर किया था। मोट क्या है देखिए यहाँ पे डोमिनोज की अगर हम बात करें आप देखेंगे कि उसकी प्राइसिंग हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, लेकिन इसके बावजूद अगर क्यूएसआर चेन की बात किया जाए तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा मार्केट जो है तो हमें डोमिनोज का ही देखने को मिलता है।
हाईली ओवर प्राइज्ड है यहाँ पे, ओवर प्राइज्ड क्या बोले, मतलब हाईली प्राइज्ड है ये। इसके बावजूद यहाँ पे हमें इसका मार्केट जो है शेयर वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है एज़ कंपेयर टू चाहे हम पिज़्ज़ा हट की बात कर लें या और भी किसी दूसरे क्यूएसआर की बात कर लें। और वहीं अगर हम सेल्स की बात करें तो सेल्स भी हमें बाकी के जितने भी यहाँ पे हमें इसके कॉम्पिटिटर देखने को मिलते हैं उनके कंपेरिजन में भी इसका सेल जो है सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये जो है तो एक तरीके का यहाँ पे बिजनेस में ये जो है तो मोट क्रिएट करता है और यही रीज़न है कि इस मोट वाले जो बिजनेस जो होते हैं और अगर इस तरीके के करेक्शन में आपको मिले तो मेरे हिसाब से भले चाहे आप स्विंग ट्रेड के लिए जाना चाहें आप जा सकते हैं, एक अच्छा वहाँ पे मौका होता है। अब अगर यहाँ पे स्प्लिट की न्यूज़ कंफर्म होती है तो आने वाले टाइम में यहाँ और भी तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। फिलहाल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये अपना एक रेजिस्टेंस हमें फेस करता हुआ देखने को मिल रहा है 4000 के आसपास। अगर इसके हम फर्दर सपोर्ट की बात करें तो वो हमें 3750 का एक सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है और उसके अलावा जो है तो 35 यहाँ पे 3500 का एक और सपोर्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं इसमें फ्रेश पोजीशन बनाना तो इन लेवल्स पर आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप इस लेवल पर भी लेते हैं तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन आपका वहाँ पे विजन जो है लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में बहुत जल्द आपको अच्छे रिटर्न हो सकता है ना देखने को मिले। बाकी जिन लोगों के पास ये स्टॉक है आराम से होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा ये स्टॉक है और अगर फर्दर एसआईपी करना चाहें तो आप इन लेवल्स या फिर इन लेवल्स पर आप अगर ये स्टॉक मिलता है तो आप उस पर एसआईपी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको कंटेंट पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरीके का क्वालिटी कंटेंट मैं आपके साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट होता रहूं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.